तो दोस्तों आज हम दो टॉपिक पे बात करेंगे, CCNA Cisco certified network associate and MCSA Microsoft certified system associate. तो हम इन दो प्रोफाइल्स के बारे में आज बात करेंगे, मतलब जो कंप्लीट video होने वाला है वो CCNA versus MCSA। CCNA and MCSA दोनों कम्प्लीटली एक डिफरेंट प्रोफाइल हैं, दोनों का स्कोप अलग है, दोनों का फ्यूचर अलग है और दोनों में सैलरी अलग अलग है। तो हम इसमें कुछ की पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करते हैं जो बेसिक पॉइंट्स हैं, और बाकी ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आपको किस में इंटरेस्ट है, जब मैं ये पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। तो देखो दोस्त, CCNA Cisco certified network associate, तो ये एक नेटवर्क की प्रोफाइल होती है जहाँ पे आप डिवाइसेस को मैनेज करते हो, आप एक्सेस पॉइंट को मैनेज करते हो, आप स्विच को मैनेज करते हो, आप राउटर को मैनेज करते हो, और जो अदर डिवाइसेस होती हैं एल थ्री डिवाइसेस उनको आप मैनेज करते हो। तो वहाँ पे वो होता है एक सिस्को सर्टिफाइड नेटवर्क एसोसिएट या आप बोल लो एक Network Engineer. एंड वहीं पे आ, दूसरी जगह जो बंदा होता है MCSA का, तो वहाँ पे वो मैनेज करता है Windows server. Windows server में आपका एक्टिव डायरेक्टरी हो गया, ग्रुप पॉलिसीज हो गई, या हो सकता है कि जो गूगल क्रोम पे एक बाय डिफ़ॉल्ट पेज ओपन करवाते हैं, तो मतलब एक तरीके से यूजर्स हो गए, कंप्यूटर्स हो गए, तो ये सारी चीज़ें एक मैनेज करता है MCSA का वहाँ पे बंदा। तो यहाँ पे आपको कम्प्लीटली जो इंटरफेस मिलेगा वो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का मिलेगा, यानी कि सर्वर होगा बट वो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम होगा। CCNA में क्या होता है कि आपको कमांड बेस भी काम करना पड़ता है। मोस्टली आपको यूज़र इंटरफेस मिलेगा, विंडोज़ के कंप्यूटर पर आप लॉगिन कर सकते हो या मैक कंप्यूटर पर आप लॉगिन कर सकते हो, जो उसके पोर्टल्स होते हैं। बट अगर आप बेस्ट प्रैक्टिस से जाओगे ना तो आपको आ, थोड़ा ना थोड़ा बहुत आपको लाइनक्स की तरीके कमांड आना चाहिए एक CCNA network के लिए। यहाँ पे मैं बात करूँ अगर स्कोप के लिए या फ्यूचर के लिए, तो देखो मैं बता दूँ सीधा कि जो माइक्रोसॉफ्ट है, जो MCSA है, वो क्या है, वो एक माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट है, माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम है Windows server. तो उसमें एक डिफरेंट फील्ड में ग्रोथ है, उसमें भी अच्छा खासा पैसा मिलता है। एंड CCNA ये डिपेंड करता है वाई ड्यू टू लाइक आप सिस्को का यूज़ कर रहे हो या आप किसी अदर कंपनीज का यूज़ कर रहे हो। आप हो सकता है आपको फोर्टीगेट फायरवॉल पे काम करना पड़े, हो सकता है आपको सोनिक वॉल पे काम करना पड़े, तो lot of things in CCNA। But मैं आपको बता दूं कि एक टाइम पे जाने के बाद पाँच साल दस साल का जब आपको एक्सपीरियंस हो जाता है तो दोनों प्रोफाइल्स में अच्छा खासा पैसा है। बट मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, जब आप CCNA, ccnp और CCIE करते हो तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कमांड बेस करनी पड़ती हैं, स्क्रिप्ट बेस करनी पड़ती हैं। बट वहीं पे MCSA में इतना ज़्यादा आपको कमांड बेस नहीं मिलता है, स्क्रिप्टिंग उसमें भी होती है, बट क्या है कि आपको मोस्टली वो यूज़र इंटरफेस मिलेगा। तो यहाँ पे सैलरी का 19-20 का डिफरेंस होता है। अगर MCSA वाले पर्सन को 19 मिल रहा है तो हो सकता है CCNA वाले पर्सन को 20 मिल रहा हो, तो 19-20 का डिफरेंस होता है। And the last part is कि आपकी आपकी जो सैलरी है वो कंपनी टू कंपनी डिपेंड करती हो। सकता है एक कंपनी में CCNA का बंदा उसका 10 लाख का पैकेज है, हो सकता है एक में MCSA का बंदा हो सक उसका हो सकता है 12 लाख का पैकेज हो। तो ये सैलरी आपका जो सैलरी स्ट्रक्चर होता है ना, आपकी सैलरी पे भी जो सैलरी स्ट्रक्चर होता है आपकी वो कंपनी पे भी डिपेंड करता है, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन में अलग अलग उनका स्ट्रक्चर होता है। बट मैं आपको बोलूँगा कि यहाँ पे अगर आप CCNA करते हो तो आपके पास चांसेस होते हैं कि आप AWS में चले जाओ, डेवऑप्स में चले जाओ। MCSA करते हो तो आपके पास चांसेस होते हैं कि आप एज्योर में चले जाओ, तो वो एज्योर एक प्लेटफॉर्म होता है जहाँ पे हम मैनेज करते हैं। तो दोनों में स्कोप है, बट अगर मैं उस जगह होता तो इस टाइम पे मैं CCNA करता और CCNP करता। मैं अपने पॉइंट्स ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, बाकी आपकी चॉइस है, आप कर सकते हो। क्योंकि देखो चीज़ें वही हैं, आप आप अगर आपके पास दस हज़ार एम्प्लॉय की एम्प्लॉयमेंट है या कंपनी है तो वहाँ पे दो तीन बंदे चार बंदे होंगे उस कंपनी को मैनेज करने के लिए। हो सकता है दस की टीम हो CCNA, और वहीं Windows server के भी आठ दस बंदे होंगे, मतलब एक तरीके से मान लो आठ दस का रेशियो होता है नेटवर्क और MCSA। तो जॉब स्कोप भी आप समझ सकते हो कि कैसा है। बट ये अभी फ़िलहाल में तो इनका स्कोप अच्छा खासा है और रहेगा भी और आने वाले टाइम में भी है। बट हो सकता है इनका फ्यूचर 10 से 15 साल 20 साल बाद ये बेसिक चीज़ें चेंज हो जाएं, क्योंकि बेसिक प्लेटफॉर्म जो है वो क्लाउड पे शिफ्ट हो रहा है। MCSA भी आपको क्लाउड पे मिल जाएगा, मीन्स एज्योर के पोर्टल पर, और CCNA network वगैरह भी आपको क्लाउड पे मिल जाएगा। बट स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन उतना एक्सपेंस नहीं होता उनके पास या उतना खर्चा नहीं कर पाती, तो इस वजह से वो नॉर्मल इंफ्रा यूज़ करती हैं, जो IT का इंफ्रा होता है इन हाउस सेटअप। तो बस आज के video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर चलो सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी अगर आप डेस्कटॉप सपोर्ट टेक्निकल सपोर्ट में जॉब सर्च कर रहे हैं तो नीचे मैंने कुछ बेस्ट क्वेश्चन दिए जो आपको 100% इंटरव्यू में मिलने वाले हैं। मेरा बेस्ट रिज्यूमे पड़ा, आप चाहो तो उस लिंक पे क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share subscribe. Thank you so much for coming.